और चलिए खबरों की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर से कर लेते हैं। और यह बड़ी खबर सामने आ रही है, atique अशरफ के शव को दफन किया गया है। सुपुर्द खाक हुए हैं atique अशरफ और atique के दो छोटे बेटे जनाजे में शामिल हुए। अशरफ की दोनों बेटियां भी मौके पर मौजूद रही। तो देखिए, पहले पोस्टमार्टम चल रहा था, पोस्टमार्टम की प्रक्रिया पूरी होने के बाद फिर कब्रिस्तान इनके शव को लाया गया और दफनाने की जो प्रक्रिया थी, पूरा परिवार यहां पर मौजूद था, दो बेटे वो मौजूद थे और अशरफ की दोनों बेटियां वो भी मौजूद रही। और सुरक्षा के काफी इंतजाम यहां पर किए हुए थे, भारी पुलिस बल भी तैनात था। तो ये मिट्टी में पहुंचा था पूरा परिवार अशरफ और atique का, उनके काफी रिश्तेदार भी मौजूद थे और दो बेटे, साथ ही अशरफ की दोनों बेटियां वो भी मौजूद रही। सुपुर्द खाक किए गए हैं atique और अशरफ। ये वही कब्रिस्तान है जहां पर atique के बेटे यानी कि असद को दफनाया गया था और आज जो atique और उसके भाई यानी कि अशरफ को भी उसी कब्रिस्तान में दफनाया गया है। ये तस्वीरें आपके सामने, कसारी मसारी कब्रिस्तान, ये वही कब्रिस्तान है जहां पर atique के बेटे असद को दफनाया गया था 2 दिन पहले और आज सुपुर्द खाक किए गए हैं atique और अशरफ। ये तस्वीरें आपके सामने देखिए, रात का अंधेरा था, पूरा परिवार वहां पर पहुंचा, उनके जो रिश्तेदार हैं दूर दूर से वो भी वहां पर पहुंचे थे और भारी पुलिस बल भी तैनात रहा इस पूरी प्रोसेस के दौरान। और वही सिद्धार्थनगर में धारा 144 लागू हो गई है। आपको बता दें कि कानून व्यवस्था दुरुस्त बनाए रखने के लिए धारा 144 यहां पर लागू की गई है। वहीं अफवाह फैलाने वालों पर सख्त कार्रवाई भी की जाएगी।
पूरे जिले में एहतियातन धारा 144 प्रभावी कर दी गई है। मेरी लोगों से अपील है कि किसी भी अफवाह पर ध्यान न दें एवं शांति व्यवस्था बनाए रखने में प्रशासन का सहयोग करें। पूरे जिले में एहतियातन धारा 144 प्रभावी कर दी गई है। मेरी लोगों से अपील है कि किसी भी अफवाह पर ध्यान न दें एवं शांति व्यवस्था बनाए रखने में प्रशासन का सहयोग करें।
माफिया atique ahmed और उसके भाई पर ताबड़तोड़ गोली चलाकर मौत की नींद सुलाने वाला लवलेश तिवारी पूरे हत्याकांड का मास्टरमाइंड था। माफिया पर सबसे पहले गोली चलाने वाला लवलेश तिवारी है और मिजाज का सनकी है, गांजा फूंककर यह घटना को अंजाम देता था और बीते 2 वर्ष पूर्व गांजे के नशे में एक लड़की को थप्पड़ भी ये जड़ चुका था और थप्पड़ कांड को लेकर 2 महीने की जेल भी वो काट चुका है।
तो चलिए अब बात कर लेते हैं निकाय चुनाव की। Uttar Pradesh में निकाय चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद से सपा में टिकट के दावेदारों की मानो भगदड़ से शुरू हो गई थी और आज लखनऊ में पार्टी उम्मीदवारों की लिस्ट ये जारी हुई है और इसी के साथ ही अटकलों पर विराम भी लग गया। बलिया से लक्ष्मण गुप्ता को सपा प्रत्याशी बनाया गया, तो वहीं कन्नौज से यास्मीन को सपा का उम्मीदवार घोषित किया गया है। तो आपको बता दें लिस्ट ये जारी हो चुकी है। कुंदरकी से शमीना खातून सपा की प्रत्याशी बनी है, उनको मैदान में उतारा गया। मुरादाबाद से ईरश उद्दीन सपा प्रत्याशी बनाए गए हैं। कन्नौज से यास्मीन सपा की उम्मीदवार घोषित की गई हैं। सपा की दूसरी लिस्ट है। हरदोई से रामजान गुप्ता सपा प्रत्याशी बने हैं, उनको मैदान में उतारा गया है। शाहजहांपुर से अर्चना राजपूत और लहरपुर से कैशर जिनको सपा प्रत्याशी मैदान में उतारा गया है। तो ये दूसरी लिस्ट है समाजवादी पार्टी की जो डिक्लेयर हो चुकी है, जिसमें ये तमाम नाम हम आपको बता रहे हैं। तिलहर से लाल बाबू सपा प्रत्याशी बनाए गए हैं। Uttar Pradesh में निकाय चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद से ही bjp में टिकट के दावेदारों की भागदौड़ ये शुरू हो गई थी और आज लखनऊ में पार्टी उम्मीदवारों की लिस्ट ये जारी हुई है और इसी के साथ ही अटकलों पर मानो फुल स्टॉप सा लग गया। bjp की इस लिस्ट में 8 जिलों में चेयरमैन के लिए उम्मीदवारों के नामों की घोषणा हुई है और bjp ने सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, शामली, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर और संभल जिले में नगर पालिका प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया। इसके अलावा bjp ने मुरादाबाद नगर निगम के 80 वार्डों की लिस्ट भी यह जारी कर दी है। तो bjp की यह पहली लिस्ट है। हालांकि सपा ने अपनी दूसरी लिस्ट जारी की थी, bjp की पहली लिस्ट है जिसमें ये कई नाम इसमें डिक्लेयर किए गए हैं। नगर पंचायत सिरकी के कौसर अब्बास हैं, नगर पंचायत गुन्नौर से खुशबू प्रजापति उनको मैदान में उतारा गया, नगर पंचायत बबराला से हर्षवर्धन उनको मैदान में उतारा गया है, नगर पंचायत गांवा से सर्वेश दिवाकर वो प्रत्याशी हैं। और bjp ने अपने प्रत्याशियों की ये पहली लिस्ट जारी की है। ये लिस्ट आपके सामने है। नगर पालिका अध्यक्ष प्रत्याशियों की लिस्ट ये जारी की गई। नौनतबा नगर पालिका से उमेश जायसवाल उनको मैदान में उतारा गया है। महाराजगंज नगर पालिका से उर्मिला देवी जिनको मैदान में उतारा गया है। पंडरौना से वनय जायसवाल, हाटा से राजू और कुशीनगर से किरण जायसवाल, देवरिया से अलका सिंह जिनको मैदान में उतारा गया है। और यूपी में नगर निकाय का चुनावी शंखनाद ये हो चुका है। Uttar Pradesh के सभी सियासी दलों ने चुनाव को लेकर कमर कस ली है और इसी क्रम में प्रदेश के सत्तारूढ़ दल यानी कि bjp ने भी मेयर प्रत्याशियों के नामों की पहली लिस्ट ये जारी कर दी। आपको बता दें कि प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उनके साथ संगठन महामंत्री यानी कि धर्मपाल सिंह केंद्रीय नेतृत्व से मुलाकात करने के लिए दिल्ली पहुंचे थे और इसके बाद ही प्रत्याशियों के नाम पर यह अंतिम मोहर लगी है। भूपेंद्र चौधरी दिल्ली में जहां पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा और संगठन महामंत्री बीएल संतोष से भी मुलाकात करने के बाद प्रत्याशियों की पहली लिस्ट यह जारी कर दी गई है।
और वहीं Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी देर शाम धर्मनगरी हरिद्वार पहुंचे हैं, जहां पर मुख्यमंत्री धामी ने कनखल के जगत गुरु आश्रम में जगत गुरु शंकराचार्य राजराजेश्वर महाराज से मुलाकात कर उनका आशीर्वाद लिया। इसके बाद वे ऋषिकुल मैदान में 3 दिवसीय सद्भावना सम्मेलन में शिरकत करने पहुंचे हैं। इस दौरान सीएम धामी ने चारधाम यात्रा को लेकर कहा है कि यात्रा प्रारंभ होने वाली है, सरकार चाहती है कि सभी लोग मिलकर यात्रा को सकुशल संपन्न करवाएं।
हरिद्वार हमारी धर्म नगरी है, तो सभी का मार्गदर्शन समय समय पर मैं लेता रहता हूँ, फीडबैक लेता हूँ, जिससे निश्चित रूप से कहीं ना कहीं काम करने में आसानी होती है। चारधाम यात्रा हमारी प्रारंभ होने वाली है, सभी का सहयोग उसमें अपेक्षित है कि यात्रा चूँकि एक हम लोगों के लिए बड़ी चुनौती होती है और हर साल आने वाले यात्रियों की संख्या बढ़ रही है, उस लिहाज से भी कोविड को लेकर हम लोग पूरी सावधानी पहले से ही बरत रहे हैं।
और वहीं आगामी निकाय चुनाव और लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर congress ने रणनीति बनाना शुरू कर दिया है और इसी को लेकर congress प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने कहा है कि अभी पर्यवेक्षक नियुक्त किए गए हैं और सभी अपने अपने तरीके से काम भी कर रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का कड़वा अनुभव रहा है और इसको देखते हुए रणनीति ये बनाई जा रही है।
इसके पर्यवेक्षक नियुक्त हुए हैं और वो सब लोग अपने अपने तरीके से काम कर रहे हैं। हम बूथ लेवल पर भी काम कर रहे हैं और अन्य किस्म की तैयारियां भी हैं। पंचायत चुनाव का जो अनुभव, कड़वा अनुभव मैं कहूँगा हरिद्वार क्षेत्र का रहा, जिस तरीके से रिजल्ट्स बनाने में दिक्कत आई, जिस तरीके से रात को 8 बजे अचानक काउंटिंग रोक दी गई, सुबह परिणाम कुछ दूसरे ही थे, उन सब चीज़ों से सबक लेके हम अपने संगठन को तैयार कर रहे हैं कि प्रशासन या कोई भी व्यक्ति दबाव में गलत काम ना करे, निष्पक्ष चुनाव हो और उसकी तैयारी के लिए हम लोग कमर कस के तैयार हो गए।
और वहीं congress पार्टी में मचे घमासान के बीच अच्छे बुरे की थाह लेने Uttarakhand के congress मुख्यालय पर पीएल पुनिया पहुंचे हैं। आपको बता दें कि जिस तरह से बीते कुछ दिनों पहले प्रीतम सिंह और मदन सिंह बिष्ट ने जिस तरह से प्रदेश प्रभारी देवेंद्र यादव और संगठन को लेकर बयानबाजी और अगले साल लोकसभा चुनाव को लेकर congress को अंदरूनी कलह को शांत करने के लिए यह भेजा गया है। Uttarakhand में congress पार्टी में चल रही आपसी गुटबाजी और बड़े नेताओं के एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी को रोकने के लिए केंद्रीय नेतृत्व ने congress के वरिष्ठ नेता पीएल पुनिया को देहरादून भेजा है। आपको बता दें कि पीएल पुनिया ने congress के 40 वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात कर सभी से congress को मजबूत करने की बात कही है और इसी दौरान congress प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा भी मौजूद रहे, जिसको लेकर करण माहरा ने कहा है कि मीटिंग में Uttarakhand के हालातों पर चर्चा की गई है, साथ ही पार्टी से जुड़े कई जरूरी मुद्दों पर आपसी गुटबाजी को सुलझाने की कोशिश भी की गई है।
Uttarakhand में congress के वरिष्ठ नेताओं के बीच चल रही जुबानी जंग रोकने के लिए देहरादून पहुंचे केंद्रीय पर्यवेक्षक पीएल पुनिया ने congress नेताओं के साथ बैठकर विवाद को थामने की कोशिश की है। वहीं इस मामले में bjp ने चुटकी ली है। bjp प्रदेश मीडिया प्रभारी मनवीर चौहान का कहना है कि Uttarakhand congress में बवाल कभी शांत नहीं हो सकता। राज्य गठन के बाद से अब तक Uttarakhand congress के नेताओं ने चाहे सत्ता में हो या फिर विपक्ष में हो, कभी अपनी जिम्मेदारियों को पूरा नहीं किया।
Uttarakhand congress में चाहे कोई भी पर्यवेक्षक उनका आ जाए, उनके राहुल गांधी आ जाएं, सोनिया गांधी आ जाएं, जिस प्रकार से congress में कई सालों से चाहे राज्य स्थापना से लेकर के अब तक जो भी चल रहा है वो सबको मालूम है, Uttarakhand की जनता अच्छी तरह से मालूम है। congress जब सरकार में रहती है तब भी उनके क्या हाल थे और जब वो विपक्ष में है तब भी उनके क्या हाल हैं, सब देख रहे हैं। क्योंकि congress की जो उनकी नैतिक जिम्मेदारी इस समय विपक्ष में जनता के मांग को उठाने की है, उसको न उठा करके वो आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं। लेकिन वो चाहे कितने भी परीक्षण के आए, उससे कुछ होने वाला नहीं। आगामी 2024 में दोबारा congress को पूरा प्रदेश के अंदर पत्ता साफ होने वाला है।
और हल्द्वानी में अतिक्रमणकारियों का कब्जा लगातार बढ़ता जा रहा है। आपको बता दें कि फुटपाथ से लेकर अस्पताल तक अतिक्रमणकारियों ने कब्जा कर लिया है, जिसको रोकने में प्रशासन और नगर निगम नाकाम होता हुआ नजर आ रहा है। इसी मामले में सिटी मजिस्ट्रेट ऋचा सिंह ने कहा है कि जल्द ही अतिक्रमण हटाकर इस पर कार्रवाई की जाएगी। और वहीं राजधानी देहरादून में सीएम केजरीवाल से आबकारी नीति मामले में पूछताछ के बाद सियासत गर्म हो गई है और इसी को लेकर आप कार्यकर्ताओं ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय पार्क में केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी ये की है, जिसका नेतृत्व प्रदेश संगठन समन्वयक जोत सिंह बिष्ट ने किया है।
देखिए, जिस तरह से विधानसभा एक Uttarakhand के मंदिर के रूप में है और वहाँ पर Uttarakhand के हर व्यक्ति के भविष्य का फैसला होता है और congress के लोगों ने जिस तरह से कृत्य वहाँ पर किया है और एक हमारी जो पहली महिला स्पीकर Uttarakhand की बनी है, वो इसलिए बनी थी कि यहाँ की हर एक महिला ने इस Uttarakhand राज्य को बनाने में जो संघर्ष किया है, वो सम्मान भारतीय जनता पार्टी ने महिला स्पीकर बना करके रितु खंडूड़ी जी को दिया था।
और वहीं देहरादून में चारधाम यात्रा को लेकर प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड ने तैयारियां तेज कर दी हैं। प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड के आईएफएस अधिकारी शशांक पटनायक ने कहा है कि एनजीटी ने मुख्य सचिव की अध्यक्षता में समिति का गठन किया और अब बायोवेस्ट जनरेट से श्रद्धालुओं को अवगत कराने के निर्देश दिए गए हैं।
Uttarakhand में आगामी 22 अप्रैल से शुरू होने वाली चारधाम यात्रा को लेकर इन दिनों स्वास्थ्य विभाग लगातार बैठकों पर बैठकें कर रहा है, लेकिन महकमे को कोविड-19 का डर भी सता रहा है और जिसे लेकर स्वास्थ्य विभाग ने कोविड-19 टेस्टिंग को बढ़ा दिया है और आम जनता से स्वास्थ्य विभाग मास्क लगाने की अपील भी कर रहा है।
हमारे ओर से चारधाम की तैयारी की जा रही है। हमारे MBBS और स्पेशलिस्ट की ड्यूटी हमारे द्वारा लगा दी गई है और उन सभी का हम बेसिक प्रशिक्षण कर रहे हैं। MBBS का हमारे चंदन नगर ट्रेनिंग सेंटर में प्रशिक्षण चल रहा है और जो हमारे स्पेशलिस्ट हैं उनका प्रशिक्षण हम मेडिट्रीना में करके और तदनुसार हम उनको चारधाम की ड्यूटी पे भेजेंगे।
और हल्द्वानी के बुद्ध पार्क में केंद्र सरकार के खिलाफ आप कार्यकर्ताओं ने धरना प्रदर्शन किया, जिसमें कार्यकर्ताओं ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। आपको बता दें कि सीएम अरविंद केजरीवाल को भेजे गए समन से आप कार्यकर्ता काफी नाराज हैं। प्रयागराज में माफिया atique ahmed और उसके भाई की हत्या के बाद हरिद्वार पुलिस अलर्ट मोड पर आ गई है, जिसको लेकर Uttarakhand की सीमाओं पर चेकिंग अभियान यह चलाया जा रहा है। इसके साथ ही हरिद्वार पुलिस सोशल मीडिया पर भी अपनी नजर बनाए हुए है ताकि कहीं कोई अफवाह ना फैलाई जाए। तो हरिद्वार में भी पुलिस लगातार चेकिंग कर रही है, आने जाने वालों पर कड़ी नजर रखी जा रही है, साथ ही सोशल मीडिया पर भी पैनी नजर बनाए हुए हैं, उसकी भी मॉनिटरिंग की जा रही है ताकि कोई इस तरह की अफवाह ना फैलाए जिससे माहौल खराब हो। तो सीमाओं पर चौकसी ये बढ़ा दी गई है। Uttarakhand की सीमाओं पर सर्च अभियान ये चल रहा है, हर नाके पर पुलिस खड़ी हुई है और आने जाने वालों पर पैनी नजर रखी जा रही है। तो atique अशरफ की मौत से प्रशासन अलर्ट मोड पर है, न सिर्फ Uttar Pradesh बल्कि Uttarakhand में भी अलर्ट मोड पर है पुलिस प्रशासन और आने जाने वाले वाहनों को चेक किया जा रहा है। और देहरादून नगर निगम ने पिछले वित्तीय वर्ष में टैक्स कलेक्शन में रिकॉर्ड बनाया था और 52 करोड़ का हाउस टैक्स कलेक्ट ये किया था और इसी साल नए नगर निगम ने यह टैक्स कलेक्शन का अपना जो टारगेट है लगभग 75 करोड़ ये रखा है। और इसके लिए नगर निगम के मेयर सुनील उनियाल के अनुसार हमारी कोशिश है कि जनता से मिले टैक्स को जनता के विकास कार्य में खर्च किया जाए। ऐसे में कई योजनाओं में यह पैसा खर्च किया जाएगा, ये उन्होंने कहा है।
देखिए, मैं इसके लिए अपने सभी शहरवासियों का उनका धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूं कि वो टैक्स जो है उन्होंने अपनी ड्यूटी समझी है और टैक्स को जो है नगर निगम में जमा किया है। हमारा लक्ष्य था 50 करोड़, लेकिन 52 करोड़ रुपए जो है शहरवासियों ने जो है टैक्स के रूप में जो है नगर निगम को दिए। इसी से जो है हमारे शहर के विकास कार्य जो होते हैं वो शहर के विकास कार्य हो सकें, इसके लिए मैं सभी शहरवासियों का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूं। और सबसे अनुरोध करता हूं कि इस समय जो है 20% प्लस 5% 25% की छूट है। अप्रैल माह में 25% की छूट होती है। जितना आप जो है जल्दी जमा कराएंगे तो इससे आपको भी लाभ होगा और नगर निगम को जो है टैक्स आएगा, तो इससे हम विकास कार्य और कर पाएंगे।
नहीं, अगले साल का क्या, इस साल का आपने क्या एस्टीमेट रखा है?
देखिए, अब इस साल जो है हमारा लक्ष्य होगा कि हम इसको जो है 75 तक हम इसको ले जाएं। हमारा 75 का टारगेट होगा और निश्चित रूप से हमारे अभी से जो है अधिकारी, कर्मचारी सब इस काम में लगे हैं और मुझे लगता है कि टैक्स अभी अच्छी शुरुआत हो रही है, तो आने वाले समय में उसका अच्छा रिजल्ट आएगा।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही, लेकिन तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए जनता टीवी के साथ। नमस्कार।